सबसे खतरनाक और शिकारी जानवर की बात हो तो जहन में शेर, बाघ और तेंदुए ही आते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि एक और जानवर है जो किसी भी मामले में इनसे कम नहीं है? और ये कोई और नहीं, हाइनाज हैं, लकड़बग्घे। आप में से लगभग सभी ने इसे देखा होगा, बट कुछ ही ये बात जानते होंगे कि इनकी बाइट फोर्स या जबड़ों की ताकत शेर से भी ज़्यादा होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं हाइना की, और आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर आप सबका मेरे इस चैनल पर स्वागत है। हाइना यानी लकड़बग्घे कुत्तों के जैसा दिखने के बावजूद भी कुत्तों की प्रजाति के नहीं होते हैं। उनमें कुत्तों से ज़्यादा बिल्लियों के गुण मिलते हैं। यह पृथ्वी पर मुख्यतः अफ्रीका और Asia के जंगलों में पाए जाते हैं। इनकी लगभग चार प्रजातियां होती हैं, जिनमें स्पॉटेड, स्ट्रिप, ब्राउन या आर्ड वुल्फ हाइना फेमस हैं। यह पृथ्वी पर लगभग 24 मिलियन वर्षों से हैं और इतने पुराने होने के बावजूद इनका लाइफ स्पैन काफ़ी छोटा होता है। यह मैक्सिमम 25 साल तक ही जी सकते हैं। लगभग हर एक जानवर की तरह लकड़बग्घे भी अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहे हैं। इस समय वह सिर्फ दस हज़ार ही रह चुके हैं। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि hyena one of the most ugliest, deadliest और हेटेड एनिमल में से एक है। ये जानवर बेहद खूंखार और जंगली होते हैं और इसके बावजूद प्राचीन मिस्र और अमेरिका की कुछ जनजातियां इन्हें अपने घरों में पालतू बनाकर रखती हैं। यहाँ तक कि केनिया और तंजानिया के मसाई जनजाति जो इन्हें इतना प्यार करते हैं कि अपने परिजनों को दफनाने की बजाय उनका शव इनके हवाले कर देते हैं ताकि वे इनका सेवन कर सकें। दुनिया के बाकी मनुष्यों को भी इनसे कुछ सीखना चाहिए, वरना हम तो ऐसे हैं कि सांप, बिच्छू और कई ऐसे जंतुओं को बस इसलिए मार देते हैं कि कहीं वो हमें काट ना दे, भले ही वो आप में इंटरेस्टेड हो या ना हो। हाइना के बारे में हमेशा से एक मिसकंसेप्शन ये रहा है कि इन्हें शिकारी जीव कम और scavenger ज़्यादा माना जाता है। scavenger वो होते हैं जो दूसरों का शिकार किया हुआ भोजन चुरा कर खाते हैं, लेकिन स्पॉटेड हाइनाज के बारे में ऐसा नहीं कहा जा सकता, बल्कि ये अफ्रीका के बेस्ट हंटर में से एक होते हैं। लकड़बग्घे शेर और चीते का शिकार चुराने के बावजूद ये उनके जितना ही शिकार करते हैं। ये प्रायः हर एक जीव का शिकार करते हैं। इनका पसंदीदा शिकार जेब्रा, मृग और जंगली जानवर हैं। ये ज़्यादातर झुंड में रहकर शिकार करते हैं। इनके झुंड में 10 से 50 सदस्य भी हो सकते हैं, लेकिन कभी-कभी ये अकेले भी शिकार करते हैं। यहाँ तक कि कमज़ोर और बूढ़े शेर को भी मारकर खा सकते हैं। अब जब बात शेरों पर आई है तो आपको बता दें कि हाइना और शेर एक दूसरे के बहुत बड़े राइवल हैं। ये एक दूसरे को देखना ही पसंद नहीं करते। ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों का शिकार प्रायः एक ही होता है। चलिए इनके राइवलरी के एक किस्सा सुनाते हैं। सन उन्नीस सौ निन्यानवे में इथोपिया के गोबिल के रेगिस्तान के शेर और लकड़बग्घों के बीच घमासान जंग छिड़ गया। यह जंग इतना घातक था कि वहां के मिलिट्री को हस्तक्षेप करना पड़ा था।
यह एक सप्ताह तक चला और अंत में जंग का परिणाम यह रहा कि इनमें 35 हाइनाज और छः शेरों को मौत का सामना करना पड़ा था। इनकी राइवलरी का किस्सा हॉलीवुड के फेमस मूवी लायन किंग में भी दिखाया गया है। साथ ही आपको बता दें कि हाइना की बाइट फोर्स यानी जबड़ों की ताकत शेरों से भी ज़्यादा होती है। जबड़ों की ताकत के मामले में पोलर बियर नंबर वन स्थान पर हैं, जिनका बाइट फोर्स लगभग 1200 पीएसआई होता है। वहीं लकड़बग्घे दूसरे स्थान पर आते हैं और इनके जबड़ों की ताकत 1100 पीएसआई होती है। हाइनाज आपस में एक दूसरे को मारकर खाने के लिए भी बदनाम है। जी हाँ, खराब परिस्थिति में हाइना की कुछ प्रजातियाँ आपस में भी एक दूसरे का शिकार कर उन्हें खा जाते हैं। अब हाइना के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की बात करते हैं। हाइना का दिल उसके साइज़ के animals की तुलना में डबल होता है। हाइनाज में, खासकर स्पॉटेड हाइनाज में फीमेल हाइना मेल से ज़्यादा डोमिनेंट होती हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो फैमिली में औरतों का राज चलता है। हाइना एक फुल जेब्रा को उसकी हड्डियों के साथ 30 मिनट में खा सकते हैं। इनका पाचन तंत्र इतना मजबूत होता है कि ये शिकार की हड्डियों तक चबा जाते हैं। हाइना एक ऐसा जीव है जो कई दिनों तक मरा सड़ा मांस भी खा लेते हैं। इसी कारण इस जीव को पर्यावरण की सहायता करने वाला जीव भी माना गया है। हमारे हिसाब से इंसानों और हाइनाज में कुछ अनप्लेजेंट समानताएँ हैं। एक तरफ जहाँ हाइनाज किसी को भी मार सकते हैं, लेकिन सिर्फ भोजन के लिए, वहीं दूसरी तरफ इंसान भी किसी को भी मारते हैं, लेकिन भोजन के साथ साथ अपने शौक के लिए या कभी-कभी बिना वजह के भी मार सकते हैं। एक की गिनती सबसे कुरूप जानवर के रूप में होती है, वहीं दूसरे की सबसे सुंदर जीव के रूप में। बट अगर दूसरों को बिना वजह मारने की बात हो तो इंसानों से ज़्यादा बदसूरत जीव कोई नहीं। इसलिए अगली बार हाइनाज को बदसूरत या ख़राब कहने से पहले खुद को मिरर में ज़रूर देख लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि अगले वीडियो की अपडेट्स आपको टाइम पर मिलती रहे। धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्ते।